Hello traders and welcome to the studio members. 10 या 12 दिन के बाद हम कोई ट्रेड का वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करें और ये भी लाइव वीडियो नहीं है, हम ट्रेड कर चुके हैं और इसके बाद में शाम के टाइम में हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं बिकॉज कंडीशन बिल्कुल भी सही थी नहीं। हाँ, तो पहले से थोड़ा सा बेटर है लेकिन अभी भी हम परफेक्ट नहीं है। सो थोड़ा सा टाइम लगेगा रिकवर होने में, प्लेटलेट्स भी काफ़ी कम चल रही हैं। डे टाइम फ्रेम पर आईजीएल को देख लेते हैं, ये स्टॉक हमने कहाँ से लिया, क्या नेसेसरी, एक एक चीज़ को देखेंगे। देखिए यहाँ पर एक रेंज पहली चीज़ तो हम मार्क कर लेते हैं। मार्क करने के बाद में कुछ एरोज़ यहाँ पर चलिए बनाते हैं। देखिए सबसे पहला तो यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरा, अगेन एक अपसाइड की तरफ मूव है, प्राइस फिर से नीचे गिरा, फिर से प्राइस अपसाइड की तरफ मूव, फिर से नीचे, और आज भी प्राइस उसी लेवल से नीचे की तरफ गिरा जहाँ से पिछले 2 से 3 बार प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर चुका है। सो एक सेफ जोन था जहाँ से हम इसको ट्रेड कर सकते थे। हालांकि प्राइस उस लेवल से बार बार रिजेक्ट हो रहा था। ये जो ब्लैक वाली कैंडल है इस रेंज को चलिए डिलीट कर देते हैं, आ, इसको डिलीट करते हैं। ओके, अब ये ब्लैक वाली कैंडल क्या कर रही है, हमारा सबसे लेटेस्ट स्विंग हाई बना रही है और इसी स्विंग हाई के पास की देखिए ग्रीन वाली लेवल, ग्रीन वाला जो मार्किंग है वो है। एंड प्राइस का हमने वेट किया कि इस रेंज के नीचे निकले तो हम इसका ट्रेड एग्जीक्यूट करें। देखिए ये एक पूरा सपोर्ट बना जिसको कि कल और आज के मार्केट ने मिलकर के लोअर टाइम फ्रेम पर बनाया था। हम वेट कर रहे थे कि प्राइस उसी रेंज के अंदर गिर जाए, हायर टाइम फ्रेम पर याद है ना, उसी रेंज में आ जाए वापस जिस रेंज से बार बार प्राइस नीचे की तरफ मेरा गिर रहा था। सो यहाँ देखिए इसने क्या किया, हाई, फिर से देखिए लो, हाइस और ब्रेकआउट के बाद एक रिट्रेसमेंट, और यही रिट्रेसमेंट की हमारी एंट्री थी। करीब साढ़े ग्यारह या साढ़े ग्यारह के आसपास यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। यहाँ पर चलिए ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं। सो एस्प्रेसो परफेक्ट, यहाँ पर प्री लॉगिन है, ठीक है। तो पोजीशन बुक ओपन करते हैं। पोजीशन बुक में आप देखिए ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है 12,800 के अराउंड का प्रॉफिट है। वन इस टू थ्री या थ्री पॉइंट फाइव के अराउंड मिला। सो मोबाइल स्क्रीनशॉट भी हम यहाँ पर साइड में लगा लेंगे, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके परफेक्ट। सो 12,800 के अराउंड का हमारा प्रॉफिट है आज के ट्रेडिंग सेशन का। सो क्वांटिटीज़ वगैरह देखिए ऑर्डर बुक में चलते पहली चीज़ तो क्वांटिटीज़ देख लेते हैं। सो क्वांटिटीज़ यहाँ पर 1600 क्वांटिटीज़ थी हमारी और 430 पर हमने इसको शॉर्ट साइड की तरफ ट्रेड किया था और वन रुपीज़ एटी फाइव पैसे का हमारा स्टॉप लॉस था। एंड टारगेट जो हमने इसके अंदर बुक किए थे फोर ट्वेंटी टू रुपीज़ के हमारे प्रॉफिट्स जो इसके अंदर थे वो बुक कर लिए थे। एक बार इसको भी रिफ्रेश कर लेते हैं। सो परफेक्ट। ओके, सो 422 पर हमने सारी क्वांटिटीज़ अपनी बुक कर ली थी। एक सिंपल ट्रेड था, हालांकि पूरे दिन हमने ट्रेड इसका एग्जीक्यूट किया, पूरे दिन इसको होल्ड किया था एंड होल्ड कर देने के बाद में एक ठीक ठाक प्रॉफिट हमें इसके अंदर देखने को मिला। कोई बहुत बड़ा बहुत फास्ट मूव नहीं आया। हालांकि शॉर्ट साइड की तरफ जब हमने आईजीएल को मॉर्निंग में ट्रेड किया था तो लग ही रहा था कि प्राइस का एक शार्प मूव डाउन साइड की तरफ आएगा, तो करीब तीन दो दो परसेंट के आसपास का भी अगर हमें मूव मिल गया तो सफिशिएंट है, एक ठीक ठाक प्रॉफिट हमें हो जाता है 1.5 या 2% की मूव से ही। आज का जो हमने स्टॉक सेलेक्ट किया था ऑलरेडी हम बता चुके हैं उस स्कैनर के बारे में। एक्चुअली वो मेरा एक इमरजेंसी टाइम के लिए स्कैनर है। जब हमारे पास वॉच लिस्ट के जितने भी स्टॉक्स हैं वो स्टॉक जब हमको हमारे लेवल पर नहीं मिलते तब हम उस स्कैनर पर जाते हैं और वहाँ से स्टॉक्स को निकाल करके ट्रेड करते हैं। सो वही हमने स्टॉक अपने प्राइवेट ग्रुप में शेयर किया और वहीं से हमने आज का स्टॉक ट्रेड भी किया।
आईजीएल के लिए हम देखेंगे इस स्टॉक को जो हमने निकाला था, फटाफट स्टॉक स्कैनर से ही निकला था स्टॉक। अभी फटाफट स्टॉक स्कैनर में दो सेक्शंस होते हैं, एक तो होता है वॉल्यूम का और एक होता है प्री मार्केट की वॉल्यूम का। सो यहाँ पर चलते हैं सीधे फटाफट पर। सो, इसमें क्या हो गया, ओके, स्कैनर की शीट ओपन हो चुकी है एंड यहाँ पर देखिए प्री मार्केट ओपनिंग सेशन की जो रोज़ है इसको हम जेड टू ए कर देंगे। यहाँ पर देखिए one two three and fourth number पर ही हमारे पास आई जी एल आ चुका है। ऑयल एंड गैस सेक्टर का ये स्टॉक है, काफ़ी अच्छा मूव देता है। अगर ये हमको एक सही लेवल पर मिल गया ना तो ये स्टॉक तीन से चार परसेंट एक दिन में मूव कर जाएगा, चाहे वो डाउन साइड की तरफ हो या अप साइड की तरफ हो, एक ठीक ठाक मूव हमें मिल सकता है इसके अंदर से। सो ज़रूरत पड़ती है कि स्टॉक सिलेक्शन के बाद में कि उसे हम ट्रेड किस जगह से करेंगे। अब देखिए यहाँ पर इतने सारे स्टॉक हैं, मैकडॉल भी मेरे पास आया था, बेल को भी हमने देखा था, एच डी एफ सी लाइफ को भी देखा था एंड पॉलीकैब को भी अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में शेयर किया था। हालांकि पॉलीकैब, पॉलीकैब यहाँ से ये देखिए पॉलीकैब है ना, पॉलीकैब में हमने इस रेंज के नीचे ट्रेड करने के लिए दिया था कि अगर प्राइस हमारा two five seven six point double five के नीचे की तरफ अगर क्लोजिंग कर देता है और एक ब्रेकआउट देता है कंफर्मेशन के साथ में, तब हम इसको ट्रेड करेंगे। पर प्राइस ने देखिए क्या किया है, पॉलीकैब फिर सीधे नीचे की तरफ नहीं निकला, यहाँ से ये अप साइड की तरफ चला गया। हालांकि यही ब्रेकआउट अगर हमें डाउन साइड की तरफ मिलता, नीचे की तरफ होता ना, तो सेम मूवमेंट जो अप साइड की तरफ प्राइस ने दिखाया है यही मूवमेंट हमें डाउन साइड की तरफ मिलता है और ठीक ठाक प्रॉफिट हम इसके अंदर से निकालते। सो पॉलीकैब ने तो एंट्री दी नहीं एंड शॉर्ट साइड की तरफ जिसने हमें एंट्री दी है वो आईजीएल था। सो आईजीएल को हमने ट्रेड किया, एक ठीक ठाक मूव आईजीएल के अंदर से भी हमको देखने को मिला है। एंड यहाँ से देखिए जब हम बाहर की तरफ निकले हैं ना तो अपनी कंफर्मेशन के साथ निकले। प्राइस देखिए ऊपर से नीचे की तरफ ये लगातार जब गिरा है ना तो किसी तरह का कोई कंफर्मेशन नहीं दिया कि हम यहाँ से एग्जिट कर दें। वापस स्कैनर पर चलते हैं। अब देखिए स्कैनर में पॉलीकैब, आईजीएल ये सारे स्टॉक्स आए थे। अब इसमें से हमने पॉलीकैब और आईजीएल को सिलेक्ट क्यों कर दिया, बाकी के स्टॉक्स को सिलेक्ट क्यों नहीं किया? देखिए स्टॉक को ट्रेड करने से पहले अक्सर हम बताते हैं कि स्टॉक को ट्रेड करने से पहले आपके जो क्राइटेरियाज होते हैं, हमें हमारा स्टॉक हमारे क्राइटेरिया पर चाहिए। ट्रेड करने के लिए वैसा तो नहीं कि किसी भी स्टॉक को उठा लिया हमने और ट्रेड कर दिया, क्योंकि कोई भी स्टॉक आप ए टू जेड कोई स्टॉक उठा लो, किसी में रेड और ग्रीन कैंडल्स तो बनेंगे। अब ऐसा तो नहीं है कि रेड कैंडल देख करके हम शॉर्ट कर रहे हैं या ग्रीन कैंडल देख रहे हैं तो उसके अंदर हम लॉन्ग साइड की पोजीशन अपनी क्रिएट कर रहे हैं। अब जैसे आईजीएल को ही देखिए, आईजीएल के अंदर क्या हुआ था कि कुछ स्विंग्स इसने आइडेंटिफाई किए थे। अब इसके पास से क्या हो रहा है, आईजीएल अप साइड की तरफ जा रहा है और फिर इसे यहाँ से नीचे की तरफ गिर रहा है, फिर से अप साइड की तरफ जा रहा है, फिर से नीचे की तरफ गिर रहा है। कल के दिन इसने हमारी रेंज के ऊपर क्लोजिंग कर दी थी। अब अगर ये स्ट्रांग है तो यहाँ से ये ऊपर की तरफ चला जाए, अदरवाइज जिस रेंज को, जिस लेवल को प्राइस ने कल के दिन अप साइड की तरफ क्लोज किया था, वो वापस से प्राइस अगर हमारा उसी लेवल पर आकर के ट्रेड करता है तो इसका मतलब कि प्राइस हमारा फिर से नीचे की तरफ गिर सकता है। समझ रहे हैं ना, मतलब कि एक लेवल हमारा बना है और उस लेवल के ऊपर प्राइस हमारा नहीं निकल पा रहा है, वहां से बार बार प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है, है ना। यहाँ से अपसाइड की तरफ इसने जाकर के क्लोजिंग कर दी। अब अगर ये स्ट्रांग है तो फिर यहीं से प्राइस हमारा ऊपर की दिशा में चला जाए और नहीं तो फिर जिस लेवल से बार बार ये नीचे की तरफ गिर रहा है वहीं पर अगर आकर के उस लेवल के अंदर अगर ये ट्रेड करने लगता है तो इसका मतलब कि फिर से इसके अंदर कहीं ना कहीं हमें शॉर्ट साइड के मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। यहाँ से प्राइस हमारा बार बार नीचे की तरफ गिर रहा है और लास्ट जो स्विंग्स इसके बने थे वो ये वाले थे ना, ये ब्लैक वाली कैंडल। प्राइस ने इस ब्लैक वाली कैंडल के अप में जाकर के क्लोजिंग कर दी। अब ये खुद से कॉमन सेंस लगाई कि अगर प्राइस को ऊपर की तरफ जाना है तो स्विंग हाई से ये रिट्रेस होकर के ऊपर की तरफ चला जाए, ये वापस से हमारे इसी लेवल के अंदर क्यों ट्रेड करने आ रहा है। अब अगर इस रेड वाली कैंडल को हमें रीड करना है तो हम इसको किस तरह से रीड करेंगे। मान के चलिए कि ये अगर मेरी इंपॉर्टेंट कैंडल है तो अब यहाँ से प्राइस को रीड करिए। हम एक काम करते हैं, इसका हाई और लो मार्क कर लेते हैं, हाई भी मार्क कर लिया एंड लो भी मार्क कर लिया। अब देखिए यहाँ से प्राइस क्या कर रहा है, क्या इस रेंज के नीचे प्राइस जा रहा है, इस रेंज के अंदर ट्रेवल कर रहा है, फिर से प्राइस ने नीचे की तरफ मूव दिखाने की कोशिश की और फिर से प्राइस अप साइड की तरफ चला गया, एक क्लोजिंग नीचे की तरफ दिखा दी। अब यहाँ से अगर प्राइस हमारा वीक है तो क्या करेगा ना, ये इस या तो ब्लैक वाली कैंडल के नीचे जाकर के ट्रेड करे या फिर इस ब्लैक वाली कैंडल के ऊपर में निकल जाए। समझ रहे हैं ना, ये वो कैंडल है जिसने हमारी रेंज को नीचे की तरफ क्लोज किया। अब अगर प्राइस हमारा वीक है तो इस वाली कैंडल के नीचे जाकर के ये ट्रेड करे, बट प्राइस क्या करता है ना, उसके अगले ही दिन हमारी वापस से प्रीवियस रेंज के अंदर चला जाता है और इस रेंज को देखिए कितना रिस्पेक्ट कर रहा है अप साइड की तरफ। और कल का जो मूव हुआ था इसने ऊपर की दिशा में जाकर के हमें क्लोजिंग दे दी। अब अगर ये स्ट्रॉन्ग, क्योंकि बहुत दिन के बाद प्राइस ने अपसाइड की तरफ मूव दिखाया था वॉल्यूम के साथ में, अब अगर ये स्ट्रॉन्ग होती ऊपर चला जाए ना, ये वापस से हमारी उसी रेंज के अंदर क्या करने जा रहा है जिस रेंज को प्राइस ने कल ब्रेक किया। अब जब आप फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखोगे तो देखिए आपको प्राइस एक्शंस नजर आ जाएंगे। हमें अगर मालूम है कि ये लेवल मेरा स्ट्रॉन्ग है, इस लेवल के पास में प्राइस एक्शंस किस तरह के दिख सकते हैं कि प्राइस इसी लेवल पर या तो सपोर्ट ले या तो इसी लेवल पर प्राइस हमारा रेजिस्टेंस ले, इस तरह से अब हम आगे डिसीजन ले सकते हैं। सो अब चलते हैं फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। देखिए फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर क्या हो रहा है, आज की नाइन फिफ्टीन की कैंडल का लो भी हमारा वही है एंड फोर थर्टी एग्जैक्ट इसी लेवल पर हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। हमारी एंट्री का पॉइंट ही यही था। नाइन फिफ्टीन की कैंडल को लो, जैसे ही प्राइस ने नाइन फिफ्टीन के नीचे मूव करने के बाद में एक रिट्रेसमेंट दिखाया ना, हमने क्या किया, जस्ट स्विंग हाई का स्टॉप लॉस रख करके ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। एंड इस लेवल से यहीं के इसी पूरे ग्रुप के पास से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। एक ठीक ठाक मूव और एक कह सकते हैं कि एक सही एरिया था जहाँ से हमें ये ट्रेड मिला। बाकी आजकल देख रहे हैं मार्केट इस तरह की चल रही है ना, आप चाहे बाई करो चाहे सेल करो, स्टॉप लॉस बहुत जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हम जब बीमार थे तो हम ट्रेड नहीं कर रहे थे, जब हम ट्रेड कर रहे थे ना, एक ये भी था कि पूरी तरह से फोकस होकर के काम नहीं कर पा रहे थे, तो कहीं ना कहीं स्टॉक सिलेक्शन में भी प्रॉब्लम आ रही थी हमको। तो जो भी स्टॉक समझ में आ रहा था तो वो हम कर रहे थे, लेकिन ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो रहा था। तीन हज़ार, चार हज़ार, दो हज़ार, ढाई हज़ार, सात हज़ार ऐसे प्रॉफिट्स आ रहे थे, तो कोई बड़े प्रॉफिट नहीं आ रहे थे। सो आजकल की मार्केट भी ऐसी चल रही है। आप निफ्टी या बैंक निफ्टी को देखोगे, आप देखिए, आप कॉल या पुट जो भी बाय करोगे आपको लॉस ही होगा। मार्केट ऊपर जा रही है, नो डाउट प्राइस हमारा ऊपर की तरफ जा रहा है, लेकिन अगर आप ऑप्शंस को ट्रेड करो तो प्राइस तो भले ही ऊपर की तरफ जाएगा, लेकिन आपका स्ट्राइक प्राइस प्रॉफिट नहीं दे रहा है।
ऐसी ही चल रही है मार्केट। उसको ऊपर की तरफ जाना है तो वो पूरे दिन साइड में रहेगी और कल के दिन मार्केट आकर के आपको हंड्रेड पॉइंट्स का गैप अप दिखा देगी या फिफ्टी पॉइंट्स का गैप अप दिखा देगी। लीजिए, आपके एनालिसिस तो सही, प्राइस तो अप साइड की तरफ गया है, लेकिन मार्केट का मूव इस तरह का है कि बड़ा प्रॉफिट देखने को नहीं मिलेगा। इसीलिए हम प्रीफर करते हैं कि अगर स्टॉक्स को ट्रेड कर रहे हो ना तो एक तरह से कह सकते हैं ओल्ड इज़ गोल्ड. आपको ऑप्शन में हो सकता है एक दिन लॉस, दूसरे दिन प्रॉफिट, तीसरे दिन लॉस, फिर प्रॉफिट, लेकिन आप स्टॉक्स के अंदर अगर काम कर रहे हो तो एक कॉन्टिन्यूटी आती है, परफेक्शन के साथ आप काम कर पाओगे, प्रॉफिट्स आपके पास आएगा तो रुकेगा। तो इस तरह से कोशिश करिए कि स्टॉक्स के ऊपर थोड़ा सा ऑप्शंस को अगर आपको ट्रेड करना है तो आप ऑप्शंस को ट्रेड करो, लेकिन स्टॉक्स के ऊपर काम तो करो, आपको मज़ा आएगा। स्टॉक्स को आप ऑप्शन में क्या करते हो कि फट से उसके अंदर हमने पोजीशन बनाई और निकल गए, मतलब एक ग्रीन कैंडल दिखी हमें चार सौ पाँच सौ रुपये का जो प्रॉफिट एक होता है ना, अंदर साइकोलॉजी चलती है, चार सौ पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट दिखा दिखेगा हम निकल जाएंगे, यही होता है। वहाँ पर चार सौ पाँच सौ का प्रॉफिट तो दिखता है, लेकिन फिर देखिए ना जब लॉस होता है तो लॉस कितना दिखता है आपका, चार चार पाँच पाँच दिन का लॉस दे करके मार्केट चली जाती है। जितना भी आपने पाँच दिन में प्रॉफिट कमाया है ना, फ्राइडे के दिन पूरा का पूरा प्रॉफिट लेकर के मार्केट चली जाएगी, ऐसा ही होता है। लेकिन स्टॉक्स के अंदर जब आप काम करोगे तो एक कॉन्फिडेंस आएगा काम करने में। अक्सर हम ये बात बोलते हैं, अब मान लीजिए आईजीएल है, हम अगर एक ही स्टॉक को सिलेक्ट करके रख लें कि हमें सिर्फ आईजीएल को ही ट्रेड करना है, तो आईजीएल को अगर हमें ट्रेड करना है तो डे टाइम फ्रेम पर हम आएंगे। अब हम आईजीएल को रोज़ क्यों नहीं ट्रेड कर दे रहे, हमने आज ही क्यों ट्रेड किया? क्योंकि ये हमको हमारे उस लेवल पर मिला है जहाँ से हम इसको ट्रेड कर सकते थे। ये वाला लेवल हो सकता है या तो फिर ये वाला लेवल हो सकता है। अब ऐसा तो नहीं है कि हम इस दिन भी ट्रेड कर दें, इस दिन भी ट्रेड कर दें, इस दिन भी ट्रेड कर दें, यहाँ भी ट्रेड कर दें, यहाँ भी ट्रेड कर दें। लेवल पर तो कोई स्टॉक एक ही बार आएगा ना, या उसका लेवल तो एक ही होगा ना। अब मान लीजिए चार सौ तीस हमें ट्रेड करना है तो आईजीएल के अंदर चार सौ तीस है तो एक ही पॉइंट। अब जब जब प्राइस हमको चार सौ तीस पर मिलेगा हम ट्रेड मारेंगे, यहाँ से इस तरह से करते हुए ट्रेड मारेंगे। अब इसी जगह पर आप निफ्टी और बैंक निफ्टी को रख के देख लो, वो अपने लेवल पर आएगा तो हम ट्रेड करेंगे, लेकिन रोज़ रोज़ तो वो लेवल पर नहीं आ सकता ना। और स्टॉक में इसी चीज़ का बेनिफिट मिल जाता है हमको कि आईजीएल अगर हमारे लेवल पर नहीं है तो हमारे लेवल पर पॉलीकैब हो जाएगा, नहीं है तो फिर टीसीएस हो जाएगा, नहीं है तो फिर डॉक्टर रेड्डी हो जाएगा। किसी भी स्टॉक को हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा, किसी तरह की कोई रोक टोक नहीं है कि आप ऑप्शंस को ट्रेड नहीं कर सकते। जब वो आपको आपके लेवल पर मिले ना, आप तब ट्रेड करो। अभी देखिए टू वीक्स पहले हमने ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था ऑप्शंस के अंदर, आप देखोगे तो शायद लास्ट सेकंड वीडियो ही हो जाएगा, वो आपको मिल जाएगा आराम से। तो ऑप्शन का वो ट्रेड था, उसमें देखिए किस तरह से लेवल निकालने के बाद में ट्रेड किया और उसको पूरे दिन होल्ड किया हमने। ऐसा नहीं है कि हम निकल गए, एक कैंडल का मूव लेकर के हम निकल गए। उसके अंदर दो सौ के करीब की क्वान्टिटीज़ थी, हमने पूरे दिन उसको होल्ड किया, ठीक ठाक प्रॉफिट हमें देखने को मिला, हम वहाँ से बाहर निकल गए। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि किसी भी स्क्रिप्ट को आप ट्रेड करो ना, उसको उसके लेवल पर ट्रेड करो, अदरवाइज़ आप प्रोफेशनली काम नहीं कर पाओगे, आप दो चार दिन के मेहमान रहोगे, फिर यहाँ से गायब हो जाओगे। इतनी चीज़ याद रखिएगा और इसको नेगेटिव वे में ना लेकर के थोड़ा सा पॉजिटिव वे में लीजिएगा कि अरे फटाफट स्टॉक स्क्रीनर के बारे में हमने आपको बताई, गूगल पर जाकर के फटाफट को सिलेक्ट कर लीजिए एंड यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप सीधे अपने स्कैनर पर आ जाओगे। यहाँ पर आप काम करना ना, कि प्री मार्केट ओपनिंग सेशन के जो स्टॉक्स होते हैं, ये प्री मार्केट का देखिए यहाँ पर, हाँ, screeners today pre market volume as a percentage of five days average pre opening volume, मतलब पिछले पाँच दिनों में जिस भी स्टॉक के अंदर प्री मार्केट ओपनिंग सेशन की एवरेज वॉल्यूम सबसे ज़्यादा होगी ना, यहाँ पर वो स्टॉक आ जाते हैं। तो यहाँ से अपने क्राइटेरिया का एक स्टॉक सेलेक्ट कर लीजिए एंड टॉप फाइव के स्टॉक्स लीजिएगा आप। ए बी सी सभी कैटेगरीज को, सभी कैटेगरी के स्टॉक को सिलेक्ट करके ट्रेड करने का तरीका अलग होता है, लेकिन कोशिश कीजिए यहाँ पर अगर आपको सेफली जाना है ना तो ए कैटेगरी के स्टॉक्स में जाइए आप। जैसे आई जी एल है, ए कैटेगरी का स्टॉक था, एंड वही स्टॉक ट्रेड कीजिए जो कि आपके क्राइटेरिया में फुलफिल हो रहा है। थैंक्स एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, तब तक के लिए good bye and we will meet again.